दोस्तों अब इस वीडियो में square root of 441, अभी हम अपना दोस्तों मेथड काम में लेने वाले हैं prime factorization. अन्य वीडियो देखने के लिए दोस्तों चैनल के प्लेलिस्ट पर विजिट कीजिएगा और यूट्यूब पर सर्च करें Surendra Khilery. तो यहाँ पर आपको सिंपल से स्टेप करने हैं कुछ, उनको एक बार समझ लिया मतलब ज़िंदगी भर आपको याद रहेंगे। देखो यहाँ पर इसमें मैं अपना प्राइम नंबर से डिवाइड करूँगा। तो पहले आपको प्राइम नंबर पता होना चाहिए कि कौन से होते हैं। 2 3 5 7 1 से लेके 10 तक के ये आपके प्राइम नंबर है। तो देखो 2 से वे नंबर डिवाइड होते हैं जिनका यूनिट डिजिट 0 2 4 6 8 इनमें से कोई हो, तो ये आपका 2 से डिविजिबल नहीं है। तो मैं 3 के पास गया, 3 का क्या डिविजिबिलिटी का नियम होता है, डिजिट का सम करने पर आपका 3 से डिविजिबल होना चाहिए। तो इन डिजिट का सम कर रहे हैं तो कितना आएगा, 4 प्लस 4 प्लस 1 9, जो कि 3 से डिविजिबल है, ये आपका 3 से डिविजिबल है। कितना 1 टाइम डिवाइड हो गया, ठीक है। उसके बाद आपका हो गया 4 टाइम, उसके बाद आपका 7 टाइम। अगेन देखो ये आपका 3 से डिविजिबल है, कितना 4 टाइम और 9 टाइम। ये आपका 3 से डिविजिबल नहीं है, 5 से भी नहीं है, 7 से डिविजिबल है, कितना 7 टाइम। 7 में 7 का डिवाइड किया आपका कितना 1 टाइम। यानी यहाँ पे आपके इसके फैक्टर आ गए ये 3 मल्टीप्लाई 2 टाइम 7 मल्टीप्लाई 2 टाइम, ओके। यानी 7 2 टाइम आया, 3 भी 2 टाइम आया। हमें यहाँ पे क्या चाहिए दोस्तों, इसके अंडर रूट की वैल्यू चाहिए। तो सिंपल सा प्रोसेस करना, देखो 3 को 3 के साथ लिया, एक बार यहाँ पे लिख देना है, 7 को 7 के साथ लिया, एक बार यहाँ पे लिख दिया, इनका मल्टीप्लाई किया कितना आ गया 71। यही आपका क्या है यहाँ पे square root का वैल्यू है। तो इस तरह से आप अपना prime factorization method के द्वारा square root का वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट कर बताएं, चैनल सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। Surendra Khilery यूट्यूब पर सर्च करें।